Hello friends, target J S S C में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे ज्वालामुखी से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न जो आपके रेलवे के एग्जाम के लिए, चाहे वो एन टी पी सी का हो या फिर रेलवे ग्रुप डी का हो या फिर एस एस सी का कोई भी एग्ज़ाम हो, इस टॉपिक से प्रत्येक बार जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक दो क्वेश्चन तो निश्चित पूछे ही जाते हैं। तो ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसलिए आप वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप उस वीडियो का बेनिफिट उठाते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का। देख लेते हैं पहले विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी। तो सबसे पहले जान लेते हैं ज्वालामुखी होता क्या है। ज्वालामुखी का तात्पर्य उस दरार या छिद्र से होता है जिसके माध्यम से पृथ्वी के आंतरिक भाग में स्थित लावा तथा अन्य पदार्थ धरातल पर आ जाते हैं। हम सभी जानते हैं धरती के नीचे काफ़ी लावा मौजूद है और बहुत सारे पदार्थ मौजूद हैं। तो जिस छिद्र या फिर जिस दरार के माध्यम से वो सतह पर आ जाते हैं धरती के, उसी दरार या छिद्र को हम लोग ज्वालामुखी को कहते हैं। तो यहाँ पर हम ट्रिक बता रहे हैं आपको, ज्वालामुखी के पहले प्रकार क्या है, शांत या फिर मृत ज्वालामुखी। तो इसका ट्रिक हम आपको बताएंगे, इसको कैसे याद रखना है मृत ज्वालामुखी के नाम। तो यहाँ पर देख सकते हैं ट्रिक, पापा देवकी को शांत करो। क्या? पापा देवकी को शांत करो। तो यहाँ पापा से बन गया पोपा, पापा से पोपा बन गया। कहाँ पर है? म्यांमार में। देवकी, देवकी से हम लोग दो भाग में तोड़ेंगे इसको। पहले देव, तो देव से क्या बन गया? देवबंद बन गया। देवबंद कहाँ पर है? ईरान में है। और की से बन गया हमारा किली मजारो। क्या बन गया? किली मजारो। ये कहाँ पर है? तंजानिया में। कहाँ पर है? तंजानिया में है। और यहाँ पर देख सकते हैं को है, को से क्या बनेगा हमारा? को से हमारा बन जाएगा कोह सुल्तान। क्या बन जाएगा? कोह सुल्तान। ये कहाँ पर है? ईरान में है। तो पापा देवकी को शांत करो, इस ट्रिक से हमने कितने चार जो हैं मृत या फिर शांत ज्वालामुखी के नाम याद कर लिए हैं। तो देख लेते हैं अगला कौन सा है हमारा। अगला है प्रसुप्त ज्वालामुखी। क्या है? प्रसुप्त ज्वालामुखी। तो इसको कैसे याद रखना है आपको, ट्रिक हम बता रहे हैं आपको। यहाँ पर देख सकते हैं ट्रिक क्या है, बम फ्यूज हो गया। क्या हो गया? बम फ्यूज हो गया। तो बम से क्या बन गया हमारा, ब से क्या बन गया? बिसु बी एस। क्या बन गया? बिसु बी एस। कहाँ पर है? इटली में स्थित है। और माँ से बन गया मियाना। क्या बन गया? माँ से मियाना बन गया। और देख लेते हैं आगे क्या है, फ्यूज। फ्यूज से क्या बन जाएगा?
फ्यूज से क्या बन जाएगा यहाँ पर? फ्यूजियामा। क्या बन जाएगा? फ्यूजियामा बन जाएगा, जो कि जापान में स्थित है। और हो गया, हो गया से कुछ नहीं है, हो गया से कुछ नहीं, बस ट्रिक को याद रखने के लिए हमने आगे उसको जोड़ा था, तो आपको ये भी याद हो चुका है। नेक्स्ट देख लेते हैं सक्रिय या फिर जागृत ज्वालामुखी। जो ज्वालामुखी एक्टिव है अभी फ़िलहाल वर्तमान समय में, जो कि अभी भी उस तरह का माहौल वहाँ पर अभी बना हुआ है जो कि एक ज्वालामुखी में होना चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं ट्रिक इसका क्या है, मोना से कोई एस करे, मोना से कोई एस करे। यहाँ मोना से कोई एस करे ट्रिक है, आप इसको नेगेटिव में मत लीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मोना, मोना से क्या बन गया? मोन लोया। क्या बन गया? मोन लोया। ये कहाँ पर है? हवाई द्वीप अमेरिका में। कहाँ पर है? हवाई द्वीप अमेरिका में है। से मोना से, से से क्या बन गया? सेमरू। क्या बन गया? सेमरू। सेमरू कहाँ पर है? इंडोनेशिया में है। अब मोना से तो हो गया, अब क्या कोई बोले थे, क्या बोले थे आपको? कोई। तो को पहले लिखेंगे तो को से बन जाएगा हमारा कोटोपैक्सी। क्या बन जाएगा? कोटोपैक्सी बन जाएगा, जो कि इक्वेडोर में है। कहाँ पर? इक्वेडोर में है। नेक्स्ट हमारा ई, ई से क्या बनेगा? इरकस। क्या बन जाएगा? इरकस, जो कि अंटार्कटिका में स्थित है। तो ये सारे जो हैं आपको ट्रिक कैसे याद रखना है इसके बारे में हम आपको बता देते हैं। आपको करना क्या, बस इसको दो से तीन बार आपको अपने कॉपी में लिखना है और दो चार बार पढ़ना है। उसके बाद आपके माइंड में सेटअप हो जाएगा ये ट्रिक। उसके बाद आप कभी नहीं भूलिएगा। जब भी ऐसा नाम आपके सामने आएगा तो आप एक दो बार दोहराइएगा तो आपके कभी नहीं भूलिएगा और आप आंसर भी सही लगाइएगा। देख सकते हैं आगे यहाँ क्या है, ये से, ये से क्या बन जाएगा? एटना। ये से क्या बन जाएगा? एटना, जो कि इटली में है। कहाँ? इटली में है। नेक्स्ट देख लेते हैं स, स से बन जाएगा क्या? सेट्रामबोली। क्या बन जाएगा? सेट्रामबोली, जो कि इटली में स्थित है। इटली में दो दो कौन है? एटना और स्टैम्बोली हैं। और करें, करे से कुछ नहीं है, करे से कुछ नहीं, बस इसमें क्या आपको याद करना था, करे से एक हमने ट्रिक को याद रखने के लिए एक तरीका बनाया था। देख लेते आगे क्या है हमारा ज्वालामुखी से निकलने वाली गैस। अब ज्वालामुखी के बारे में तो हम लोग टाइप्स तो पढ़ रहे हैं, और ज्वालामुखी से कौन कौन सी गैस निकलती है ये जानना काफ़ी ज़रूरी है। और ये एग्जाम में तो पूछा ही जाता है, अगर इस टॉपिक से कोई भी अगर क्वेश्चन आता है तो। तो ट्रिक इसका क्या है, सल्फर कब ना जला। क्या? सल्फर कब ना जला। तो सल्फर, सल्फर से क्या हो गया? सल्फर डाइऑक्साइड। क्या हो गया? सल्फर, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया। कब, कब से क्या बन गया? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या हो गया? कार्बन डाइऑक्साइड हो गया। और ना से हो गया नाइट्रोजन। ना से क्या हो गया? नाइट्रोजन। तो ये तीनों गैसें जो होती है कहीं भी अगर ज्वालामुखी होती है तो ये तीनों गैसें निकलती है। और जलाशय यहाँ पर देख सकते हैं जलवाष्प तो निकलता है, क्योंकि धरती के अंदर जानते हैं जल भी होता है, तो जल जो है साथ में निकलती है, तो वहाँ पर जलवाष्प भी निकलती है जो कि काफ़ी मात्रा में अधिक होती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं important question कुछ हमने यहाँ पर डाला है। तो सर्वाधिक ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत, तो सबसे बड़ा जो है ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? कोटोपैक्सी है। क्या है? कोटोपैक्सी है। नेक्स्ट हमारा विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन है? किया किलायु। क्या है? किलायु है। नेक्स्ट हमारा एक भी सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। कहाँ पर एक भी सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है? तो ऑस्ट्रेलिया आपको याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया में एक भी सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्या है? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं, किसको कहते हैं? यहाँ पर भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसको कहते हैं? स्ट्राम्बोली लिपारी द्वीप। कहाँ? लिपारी द्वीप में स्ट्राम्बोली है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो ज्वालामुखी कहाँ पर पाए जाते हैं? तो प्रशांत महासागर की पेटी में पाए जाते हैं, प्रशांत महासागर पेटी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी, भारत का, भारत इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं तो इंडिया का सबसे पहले आपको एक बता दें, इंडिया में एक ही मात्र है जो कि ज्वालामुखी सक्रिय है, तो वो कहाँ पर है? बैरन द्वीप। कहाँ? बैरन द्वीप का है ज्वालामुखी जो कि अभी भी एक्टिव है। तो ये आपको कैसा लगा इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और एक बार मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।